कैसे हो आप सब लोग? मैं आशा करता हूँ कि सब ठीक ही होंगे। लास्ट में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसके अंदर मैं बता रहा हूँ कि मैंने अपनी ड्रीम बाइक ली है as a 18 year old and उसके अंदर बहुत अच्छे अच्छे कमेंट्स किए हैं आप लोगों ने। जब भी मैं इस तरीके का सेल्फ डेवलपमेंट के रिलेटेड वीडियो अपलोड करता हूँ तो फिर उसकी जो कमेंट सेक्शन होती है वो बहुत प्योर होती है एंड बहुत स्पिरिचुअल होती है, क्योंकि आप में से जो भी लोग मेरे साथ रिलेट कर पाता है वो हमेशा उन वीडियोस में कमेंट करते हैं। लेकिन आज का ये वीडियो थोड़ा अलग होने वाला है। ये हम नॉर्मल workout रूटीन के लिए ही रखेंगे ताकि मैंने किस तरीके से अपनी ये शानदार फिजिक बनाई है ये आपको भी पता चल जाए एंड आप भी अपनी बॉडी अच्छी तरीके से बना पाओ। एंड एक बार हम सब लोगों की जब अच्छी बॉडी बन जाए बाद में हम लोग अपने ब्रेन के ऊपर ज़्यादा अच्छी तरीके से वर्क कर पाएंगे। सो yes, आज हमारा push day है, मतलब हमें चेस्ट एंड शोल्डर्स को ट्रेन करना है, लेकिन उससे पहले प्री workout के अंदर मैं Oats खा के जाने वाला हूँ। जैसे कि आप सब लोगों को पता है कि मैं सालों से यही कंज्यूम कर रहा हूँ मेरे प्री workout में, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि ये मसल ब्लेज के जो Oats है वो अच्छा है एंड इनका टेस्ट बहुत चॉकलेटी है। जनरल मैं दो स्कूप लेकर जाता हूँ, लेकिन आज because मैंने दो लड्डू खाए हैं इसलिए मैं नहीं लेने वाला हूँ दो स्कूप, क्योंकि दो स्कूप की अब ज़रूरत ही नहीं है। वो जो दो लड्डू मैंने खाए हैं उसके अंदर बहुत कैलोरीज होगी एंड ऊपर से अगर मैं Oats भी नॉर्मल अमाउंट में लूँगा तो फिर मैं कैलोरी सरप्लस में चला जाऊँगा। एंड अब दिक्कत यह है कि पिछले एक दो हफ्ते से मैं 76 केजी के अराउंड अपना बॉडी वेट मेंटेन कर रहा था, जिसकी वजह से मैं बहुत सॉफ्ट लगने लग रहा था। अगर आपने मेरी रील्स अच्छे से देखी होगी तो फिर उसमें भी आपको कुछ मिसमैच लगेगा मेरे पुराने रील्स के कंपैरिजन में, क्योंकि जो स्टार्टिंग की रील्स थी उसमें मेरी फिजिक बहुत अच्छी लग रही है एंड नए जिम के अंदर जब मैं पोज करके रील्स शूट करता हूँ तब पता नहीं क्यों लेकिन मेरी फिजिक बहुत सॉफ्ट नज़र आ रही है एंड मुझे वो कुछ खास पसंद नहीं आ रहा एंड मुझे वापस से वो चेंज करना है, इसलिए वापस से मैं 74 केजी को मेंटेन करने वाला हूँ। तो आज का हमारा मेन गोल यही रहेगा कि हम ज़्यादा कैलोरीज कंज्यूम ना करें। जब मैं 76 केजी को मेंटेन कर रहा था तब मैं मेरा मेन गोल यही होता था पूरे दिन में कि मुझे जितना हो सके उतना ज़्यादा खाना खाना है। तब मैं कैलोरीज को भी ट्रैक नहीं कर रहा था, मैं बस मेरा ये अल्टीमेट गोल ही ये रहता था कि मुझे जो भी मेरे सामने आए एंड अगर वो चीज़ मुझे पसंद है, उसका स्वाद अगर अच्छा आ रहा हो तो फिर वो मुझे जल्दी से खा लेनी है ताकि मेरा वज़न 76 के आसपास मेंटेन रहे। अब because मुझे 76 केजी मेंटेन नहीं करना है, इसलिए मैं अगर ये मेरी जो स्ट्रिक्ट डाइट है उसको फॉलो करूँगा तो अच्छा रहेगा एंड मैं मेरे गोल तक पहुँच जाऊँगा। मुझे मलाई चाहिए यार, नहीं मिल पाएगी। दूध की मेजरमेंट मैं पहले लेता था, मलाई के अंदर कैलोरीज ज़्यादा होती है, लेकिन मलाई का स्वाद मुझे बहुत पसंद है, इसलिए मैं हमेशा मलाई लेता हूँ। कभी कभी ऑफ कोर्स अगर नहीं आती तो फिर मैं फोर्स नहीं करता मलाई को आने के लिए, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि मैं मलाई को मेरी ओट मील में ऐड करूँ, क्योंकि उससे इसका स्वाद ज़्यादा अच्छा बन जाता है। ओके सो दूध को मैं मेजर नहीं करता हूँ क्योंकि इसके अंदर अराउंड 400 ml के आसपास दूध आता है। सो 400 से ऊपर नीचे होता है कभी कभी, लेकिन उससे मुझे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि at the end of the day, at the end of the week मेरी जो कैलोरीज होती है वो मेंटेन ही रहती है। एंड वो मुझे किस तरीके से पता है? क्योंकि मेरा वेट 74 के आसपास ही रहता है। अगर आपका डाइट कुछ इस तरीके से होगा तो फिर आपको भी हर रोज़ जो भी फूड आप कंज्यूम करते हो उसको मेजर करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑफ कोर्स अगर आप मेरे से भी ज़्यादा सीरियस हो इस डाइट के एरिना में तो फिर आप हर रोज़ मेजर कर सकते हो, लेकिन मेरे में इतनी ताकत नहीं है कि मैं हर रोज़ फूड को मेजर करके खाऊं, क्योंकि वो बहुत बोरिंग लगता है मुझे एंड मेरे पास इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं करने के लिए। Peanut butter को लेने के लिए मुझे दूसरी चमची लेना जाना पड़ेगा। अब जनरली मैं Peanut butter की दो चम्मच लेता हूँ, लेकिन आज because मैंने दो लड्डू खाए इसलिए दो स्कूप Peanut butter की मुझे ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं एक ही स्पून डालूंगा मेरी ओट मील में। अब इसको हिलाते समय मुझे एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मुझे इस मलाई को पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय नहीं करना है, क्योंकि अगर मैंने ज़्यादा इंटेंसली इस मिल्क एंड Oats को मिक्स करने की ट्राई की तो फिर ऐसा हो सकता है कि मुझे मेरी मलाई का स्वाद अच्छी तरीके से मैं एक्सपीरियंस नहीं कर पाऊँगा। इसलिए उस बेटर एक्सपीरियंस के लिए मुझे इसको ज़्यादा पोलाइटली ट्रीट करना होगा। कोई बात नहीं, इस चीज़ को पी के हम लोग जिम में मिलता है। ऑल राइट, पहले एक्सरसाइज हम चेस्ट के लिए लगाने वाला है जो है बेंच प्रेस। अब अगर आप मुझे कुछ समय से फॉलो कर रहे होंगे तो फिर आपको पता होगा कि bench press, squats and deadlift को मैं प्रमोट नहीं करता हूँ एंड लिटरली ऐसा भी बोलता हूँ कि अगर आपको मसल्स बनाने हैं तो फिर इन सारी कंपाउंड मूवमेंट्स को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैं अभी बेंच प्रेस क्यों लगा रहा हूँ? क्योंकि अभी तक बेंच प्रेस मैंने लिटरली कभी नहीं लगाई है। जो मैं पहले जिम में जाता था उस जिम के अंदर बेंच प्रेस की ये जो मशीन होती है वो थी ही नहीं, इसलिए मेरे पास ऑप्शन ही नहीं था कि मैं कभी बेंच प्रेस को ट्राई कर पाऊँ। एंड अब because bench press इस जिम के अंदर है तो फिर मुझे ऐसा लगा कि ये मेरी ड्यूटी बनती है कि मुझे एक बार बेंच प्रेस को करके देखना चाहिए कि एग्जैक्टली एक्सरसाइज कैसी फील होती है हमारी चेस्ट में। एंड ये मैं शायद पहली या तो फिर दूसरी बार बेंच प्रेस लगा रहा हूँ, इसलिए मेरे में अंदर कुछ खास पावर भी नहीं है। मैं सिर्फ फोर्टी के जी से, फोर्टी के जी से तो नहीं, लेकिन अराउंड फिफ्टी सिक्सटी के जी से मैंने लगाई थी बेंच प्रेस। एंड अब मुझे थोड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है बेंच प्रेस करना, क्योंकि इससे मेरी चेस्ट अच्छी तरीके से फटीग भी हुई थी एंड मुझे ताकतवर लग रहा था जब मैं ये एक्सरसाइज कर रहा था। तो फिर अब मैंने, मैंने थोड़ा चेंजेस किए हैं अपने workout शेड्यूल में। मैंने बेंच प्रेस भी ऐड कर दिया है एंड स्क्वाट्स भी ऐड कर दिया है, क्योंकि अब मुझे थोड़ा सा ध्यान देना है अपनी स्ट्रेंथ पे भी, क्योंकि मेरी स्ट्रेंथ कुछ ज़्यादा ही कम है जो मुझे कुछ खास पसंद नहीं आ रहा। लाइक अगर मेरी इतनी अच्छी फिज़ीक है तो फिर ये मेरी ड्यूटी बनती है कि जिम के अंदर मैं ताकतवर भी होना चाहिए मुझे। एंड अगर ये ताकत मेरे सिर्फ बेंच प्रेस एंड स्क्वाट से डिसाइड हो सकती है तो फिर कोई बात नहीं, मैं ये दोनों एक्सरसाइज भी अपने रूटीन में करने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि ये दो तीन एक्सरसाइज ये डिसाइड कर सकती है कि क्या हम एक्चुअल में स्ट्रेंथ पॉसेस करते हैं या नहीं करते हैं। बाकी सारी मशीन्स पे भी आप ज़्यादा वेट उठाकर ये डिसाइड कर सकते हो कि आप एग्जैक्टली कितने ताकतवर हो, लेकिन ये जो क्लासिक कंपाउंड मूवमेंट्स है उनको बीट करना मुश्किल है। इसलिए अब मैं कंपाउंड मूवमेंट्स करने वाला हूँ। अगर आपको भी मेरे साथ कंपाउंड मूवमेंट्स ट्राई करनी हो वापस से तो फिर आप कर सकते हो, लेकिन डेडलिफ्ट को प्लीज़ मत करना, क्योंकि उससे आपकी लोअर बैक बहुत अच्छी खासी डैमेज हो सकती है। अगर आपको डेडलिफ्ट करनी हो तो फिर आप अपने खुद के रिस्क के ऊपर करना। मैं आपको सजेस्ट नहीं कर रहा हूँ कि आप डेडलिफ्ट करो, क्योंकि मैं खुद भी डेडलिफ्ट कभी नहीं करने वाला। दूसरी एक्सरसाइज है केबल फ्लाइज। ये केबल फ्लाइज की मशीन थोड़ी सी अलग है, क्योंकि जो मेरा पुराना जिम था उसके अंदर केबल फ्लाइज की मशीन के बीच में ज़्यादा गैप होता था, इससे थोड़ा सा अलग इफेक्ट आता था, लेकिन इस मशीन में भी कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं बहुत कंट्रोल्ड वे में बहुत शांति से ये एक्सरसाइज परफॉर्म कर रहा हूँ, क्योंकि इस एक्सरसाइज के साथ मेरी हिस्ट्री है। अब आपको पता ही होगा कि मेरी चेस्ट एक समय पर इंजर्ड हो चुकी थी एंड मुझे छः सात महीने का रेस्ट लेना पड़ा था। अब उसके पीछे सिर्फ दो रीज़न थे कि एग्जैक्टली मेरी चेस्ट क्यों इतनी खास डैमेज हो चुकी थी, जिसकी वजह से मुझे इतना बड़ा रेस्ट, ओ मैंने टी शर्ट निकाल दिया है। ये नया <laughs> मुझे पता है कि मैं ऑफ द टॉपिक जा रहा हूँ, लेकिन मुझे बोलना होगा, ये नए जिम में ये खासियत है कि मैं जब चाहूँ तब मैं टी शर्ट निकाल सकता हूँ एंड ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि टी शर्ट निकाल के workout करने में कुछ अलग ही मज़ा आता है। एंड इस चीज़ को मैं मेरे पुराने जिम में नहीं कर सकता था, क्योंकि वहाँ कुछ ज़्यादा ही रिस्ट्रिक्शंस थे मेरे ऊपर, लेकिन कोई बात नहीं। हाँ, तो फिर हम केबल मशीन्स पर थे। मेरी चेस्ट एग्जैक्टली डैमेज सिर्फ दो एक्सरसाइजेज की वजह से हुई थी। पहली है इंक्लाइन डंबल प्रेस एंड दूसरी एक्सरसाइज है केबल फ्लाइज।
पहले तो मैंने इंक्लाइन डंबल प्रेस पर ओवर ट्रेन कर दिया था, ज़्यादा वज़न उठाकर, एंड फिर केबल फ्लाइज को मैंने इतनी इंटेंसली परफॉर्म किया था कि मेरी चेस्ट कुछ ज़्यादा ही डैमेज हो गई। मैं सच सच बोलूँगा, केबल फ्लाइज जब भी एक्सरसाइज मैं करता हूँ तब मैं कभी भी सचमुच में फेलियर तक नहीं जाता। मैं अपने आप को बहुत पागलों की तरह पुश नहीं करता एंड ये चीज़ मैं विलिंगली करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि अगर मैंने बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ इसके अंदर रखी एंड अपना ऑल आउट दे दिया केबल फ्लाइज मशीन्स की ये जो एक्सरसाइज है इसके अंदर, तो फिर मेरी चेस्ट रिकवर नहीं होने वाली है दो हफ्तों तक। इसलिए मैं बस अपने आप को प्रोटेक्ट करता हूँ इस एक्सरसाइज को फेलियर तक ना करके। अगर आपको करनी हो तो फिर आप ऑफ कोर्स कर सकते हो। बाय the way, अगर आपको डाइट एंड workout प्लान्स की ज़रूरत हो, लाइक आपके पास अगर कोई एक fix diet plan and workout plan नहीं है जिसको आप फॉलो कर पाओ एंड आपको एक गारंटी मिले कि जो भी आप diet and workout plan follow कर रहे हो उसको अगर आप लंबे समय तक फॉलो करोगे तो फिर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे ही। अगर आपके पास ये गारंटी नहीं है तो फिर हम आप लोगों की मदद कर सकते हैं क्योंकि हम भी diet and workout plan provide करते हैं जिसके अंदर आपको एक पूरा डाइट प्लान मिल जाएगा, workout प्लान मिलेगा, ग्रोसरी लिस्ट मिलेगी, एब्स रूटीन मिलेगा एंड इसके साथ साथ और भी कई सारी चीज़ें मिलेगी आप लोगों को। एंड उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगी, उस लिंक के ऊपर अगर आप क्लिक करोगे तो फिर आप लोग डायरेक्टली मेरी वेबसाइट के ऊपर पहुंच जाओगे एंड वहां से आप लोग बहुत इजीली इस डाइट एंड workout प्लान्स को परचेज कर सकते हो। थ्री मंथ्स का डाइट एंड workout प्लान हमारा बहुत सेल होता है क्योंकि उसके अंदर आपको रिजल्ट्स भी मिल सकते हैं जो थोड़े से मिलेंगे, क्योंकि अगर आप हमें ज़्यादा बड़ा टाइम फ्रेम दोगे तो फिर हम लोग आप लोगों को ज़्यादा बड़े रिजल्ट्स दे पाएंगे। लेकिन फिर भी जनरली लोग थ्री मंथ से स्टार्ट करते हैं एंड फिर सिक्स मंथ का लेते हैं। सो अगर आपको फिलहाल के लिए सिर्फ ट्राई करना हो तो फिर आप थ्री मंथ्स का ले सकते हो एंड फिर उसके बाद हम लोग ज़्यादा बड़े सब्सक्रिप्शन से स्टार्ट कर सकते हैं। डाइट एंड workout प्लान्स की फीस भी हमने बहुत अफोर्डेबल रखी है ताकि सब लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकें। सो डेफिनेटली वो जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में उसको चेकआउट करना मत भूलना। शोल्डर्स की पहली एक्सरसाइज है रेयर डेल्ट की। मैं हमेशा रेयर डेल्ट से ही शुरुआत करता हूँ क्योंकि मेरे रेयर डेल्ट सबसे ज़्यादा वीक है मेरे पूरे शोल्डर्स के अंदर। आप कह सकते हो कि मेरा जो फ्रंट डेल्ट है वो भी कुछ खास डेवलप नहीं है, लेकिन मेरा जो रेयर डेल्ट है वो कुछ ज़्यादा ही बेकार है, इसलिए मैं रेयर डेल्ट से शुरुआत करता हूँ। जब भी आप कोई भी मसल ग्रुप को ट्रेन करना स्टार्ट करो तो फिर अगर आपको ऐसा लगे कि फॉर एग्जांपल आपकी जो चेस्ट है वो ठीक ठाक है लेकिन आपकी लोअर चेस्ट स्पेशली कुछ ज़्यादा ही वीक नज़र आती है एंड वो जो कर्व्स होते हैं वो आपके नज़र नहीं आते, तो फिर उसको ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए आप ऐसा कर सकते हो कि पहले आप डिक्लाइन मूवमेंट करोगे चेस्ट के ऊपर एंड फिर आप फ्लैट बेंच या तो फिर इंक्लाइन कर सकते हो। सो मेन पॉइंट यही है कि अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके मसल्स के अंदर कोई एक ऐसा पॉइंट है जो ज़्यादा वीक है तो फिर उस मसल्स के लिए आप जो भी एक्सरसाइज करने वाले हो उस एक्सरसाइज को पहले कर देना, क्योंकि जो भी एक्सरसाइज आप पहले करते हो उसके अंदर आप ज़्यादा अच्छी तरीके से माइंड मसल कनेक्शन बना सकते हो एंड आपके अंदर एनर्जी भी ज़्यादा होती है, सो आप फेलियर तक भी ज़्यादा अच्छी तरीके से जा पाओगे। इसीलिए मैं अभी रेयर डेल्ट्स लगा रहा हूँ एंड हाँ, rear delts, front delts and middle delts, इन तीनों शोल्डर्स के पार्ट्स के लिए मैं तीन से चार सेट्स लगाता हूँ एंड हर सेट में मैं ड्रॉप सेट परफॉर्म करता हूँ। मुझे नहीं पता कि आप ड्रॉप सेट परफॉर्म नहीं करते हो फिर भी अपने आप को, अपने जो शोल्डर्स है वो किस तरीके से आप डैमेज करते हो, क्योंकि अगर आप शोल्डर्स को ट्रेन करते हो तो फिर ड्रॉप सेट्स लगाना मैंडेटरी बन जाता है, क्योंकि अगर आप ड्रॉप सेट्स नहीं लगाते हो तो फिर चांसेस बहुत इंक्रीज हो जाते हैं कि आपके शोल्डर्स के अंदर वो जो थोड़ी सी एनर्जी बची हुई होती है वो भी आप कंज्यूम नहीं कर रहे हो जिम के अंदर। आपके शोल्डर्स इतने प्रोडक्टिवली डैमेज नहीं हो पाएंगे अगर आप ड्रॉप सेट्स नहीं लगाते हो तो। अगर आप सुपर सेट्स लगाओगे तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन ड्रॉप सेट्स मुझे ज़्यादा प्रेफरेबल लगता है, इसलिए मैं ड्रॉप सेट्स परफॉर्म करता हूँ। दूसरी एक्सरसाइज लैटरल रेसेस है एंड ये मैं बेंच पर करता हूँ। मेरे मूड के ऊपर ये डिपेंड करता है कि क्या मैं बेंच को लूँगा या तो फिर मैं स्टैंडिंग लैटरल रेज परफॉर्म करूँगा और सीटेड लैटरल रेज परफॉर्म करूँगा। इसके अंदर कोई शेड्यूल नहीं है, ये मैं बस ऐसे ही कर डालता हूँ। लेकिन हाँ, एक शेड्यूल है मेरा शोल्डर के लिए। अगर पहले push day के अंदर, गॉड ये सीन बहुत अच्छा है। ओके, सो मान लो कि पहले push day के अंदर मैंने डंबल से अपना पूरा शोल्डर को ट्रेन किया है, तो फिर दूसरे push day के अंदर मैं अपना पूरा शोल्डर, मतलब rear delt, middle delt and front delt को सिर्फ केबल से डिस्ट्रॉय करूँगा। मैं सारी एक्सरसाइज केबल से ही करूँगा। आप आज नोटिस करोगे कि जो भी सारी एक्सरसाइज है शोल्डर्स के लिए, वो सारी एक्सरसाइज मैंने डंबल से ही परफॉर्म की है। ये एक मेरा रूल है जो मुझे अच्छा लगता है। अगर आप शोल्डर्स को ट्रेन कर रहे हो तो फिर आपको डिसाइड कर लेना है पहले ही कि क्या आप आज केबल से अपने शोल्डर को डिस्ट्रॉय करोगे या तो फिर डंबल से। अगर आपको दोनों को मिक्सअप करना है तो भी कोई बात नहीं है, ये बस मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है, इससे कुछ खास डिफरेंस नहीं बनने वाला। लेकिन हाँ, ये भी एक चीज़ है जो आप कर सकते हो। ऑल्दो मैं ये बोलना चाहूँगा कि जब आप इंक्लाइन लैटरल रेजेस परफॉर्म करोगे तब आपको पता चलेगा कि ये कुछ ज़्यादा ही मुश्किल है in comparison to standing lateral raises, क्योंकि पता नहीं क्यों, लेकिन जब आप इंक्लाइंड बेंच रखते हो एंड फिर उसके ऊपर लैटरल रेजेस परफॉर्म करते हो तो फिर वो चीज़ ऑटोमेटिकली ज़्यादा मुश्किल बन जाती है, क्योंकि आप अपनी बॉडी को ग्राउंड के साथ कनेक्ट नहीं कर रहे हो। सो वो जो ग्रिप होती है वो ग्रिप आपको नहीं मिलने वाली। मतलब जो भी सारा स्ट्रेस होगा वो पूरा स्ट्रेस आपके शोल्डर्स पर ही आएगा। जब आप ग्राउंड के ऊपर खड़े रहते हो तब आप चांसेस बन जाता है कि कुछ कुछ रैप्स में आप अपने पैर से एंड अपने हिप से भी शोल्डर्स को ट्रेन कर सकते हो। लाइक like, अगर आप थोड़ा हिलोगे तो फिर आप आसानी से वो जो मूवमेंट होगी वो परफॉर्म कर पाओगे, लेकिन इसके अंदर आपके पास ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है। आप अपने हिप्स को या तो फिर अपने पैर को हिलाकर हाथों को नीचे से ऊपर मूव नहीं कर पाओगे। इसलिए आप कह सकते हो कि ये एक्सरसाइज थोड़ी सी ज़्यादा सुपीरियर है। लास्ट में मैं श्रग्स परफॉर्म कर रहा हूँ। आज मैंने फ्रंट डेल्ट को ट्रेन नहीं किया है क्योंकि जो पहला push day था उसके अंदर मैंने फ्रंट डेल्ट को ट्रेन किया था एंड फॉर सम रीज़न मेरा जो क्लेविकल बोन होता है वो दर्द कर रहा था, इसलिए मुझे ज़्यादा रिस्क नहीं लेना था। मुझे एक डिसीजन लेना था, या तो मैं श्रग्स कर सकता था या तो फिर मुझे एक फ्रंट डेल्ट की एक्सरसाइज करनी थी। इन दोनों में से मैं कोई एक चीज़ ही कर सकता था, इसलिए मैंने श्रग्स को चूज़ किया क्योंकि मेरे ट्रैप्स थोड़े से वीक बन रहे हैं आजकल। मुझे ऐसा लग नहीं रहा कि मेरे ट्रैप्स एंड मेरे शोल्डर्स एक साथ चल रहे हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि शोल्डर्स कुछ ज़्यादा ही अच्छे हैं एंड ट्रैप्स बहुत ठीक ठाक है, इसलिए मैंने श्रग्स को चूज़ किया।